दोस्तों, अब यहाँ पे मैं कंपेयर करने वाला हूँ ओल्ड royal enfield को नई royal enfield से। तो अब आपको दोनों की दोनों royal enfield देखने को मिलेगी। ये वाली जो है ओल्ड royal enfield है, ये वाली जो है नई royal enfield है। तो भाई ये वाला जो रिव्यू होगा ये एक्सक्लूसिव रिव्यू होगा, क्योंकि यूट्यूब में अभी तक किसी ने भी ओल्ड royal enfield को नई royal enfield से कंपेयर नहीं करा है। तो प्लीज़ दोस्तों शुरू से अंत तक देखोगे इस वीडियो को तभी जाके पता चल पाएगा। मैं हूँ मान विजय आपका दोस्त, और चालू करते इस वीडियो को बिना किसी देरी के। अब दोस्तों फ्रंट प्रोफाइल दिख रही है अपने को यहाँ पे classic 350 की। तो यहाँ पे जब अपन ओल्डर जनरेशन में आएंगे तो आपको यहाँ पे रेट्रो स्टाइल के हेडलैम्प देखने को मिलेंगे और नीचे की तरफ अपने को जो बम्पर दिख रहा है वो भी आप देख लीजिए और टायर देख लीजिए। टायर में अपने को मेनली डिफरेंस देखने को मिलेगा। टायर डायमेंशन की अगर अपन बात करें तो टायर डायमेंशन अपने को 1990 R nineteen का देखने को मिलेगा, मतलब 19 इंचेस के अपने को स्पोक्स देखने को मिल जाएंगे। ऑन the other hand अगर आप आ जाओगे अपनी दूसरी वाली जो कि है नई classic 350 में, तो यहाँ पे एक बार आप इसके टायर डायमेंशन से देख लीजिए। इसका जो टायर डायमेंशन है वो है 119 आर नाइनटीन, मतलब 19 इंचेस के ही है, लेकिन ये वाला जो टायर सेक्शन है उसको ब्रॉडन कर दिया गया है, वो बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पे अपने को अलॉय देखने को मिल रहा है। डिस्क की बात करें तो डिस्क भी अपने को अच्छा देखने को मिल जाएगा, ड्यूल चैनल एबीएस के साथ देखने को मिल जाएगा और बाइबर के अपने को ब्रेक्स देखने को मिल जाएंगे, वो बहुत अच्छी बात हो जाती है। तो फिर ब्रांड क्वालिटी में royal enfield ने इंप्रूवमेंट करा है, वो अपने को दिख रहा है। ऊपर की तरफ अपन आएंगे तो हेडलाइट यूनिट एकदम अलग देखने को मिलेगी, टर्न इंडिकेटर यूनिट एकदम अलग देखने को मिलेगी। तो हेडलैम्प यूनिट आप यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे royal enfield का लोगो देखने को मिल जाएगा और हेडलैम्प अच्छा देखने को मिलेगा, विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। यहाँ पे अपने को टर्न इंडिकेटर्स देखने को मिल जाएंगे इसके, और टर्न इंडिकेटर की लुकिंग भी इंटीग्रेटेडली काफ़ी हद तक अच्छी देखने को मिल जाएगी अपने को अपनी नई वाली royal enfield में। अब एक बार मैं साइड प्रोफाइल में से भी दोनों को कंपेयर कर लेता हूँ। तो इस साइड में जब आप साइड प्रोफाइल में आएंगे तो आप यहाँ पे देख लीजिए अपने को यहाँ पे जो इंजन देखने को मिल रहा है वो कंप्लीटली डिफरेंट इंजन देखने को मिलेगा with that of older Royal Enfield. तो यहाँ पे अपने को मीटियोर का इंजन देखने को मिलेगा जो 20 पीएस की पावर देता है और 27 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखता है। अगर दूसरी तरफ अपन आएंगे तो दूसरी तरफ अपन royal enfield का इंजन देख लेते हैं अपनी पुरानी वाली जनरेशन का। तो वो वाला जो इंजन है अपने को, वो वाला अपने को royal enfield का जो इंजन देखने को मिल रहा है वो वाला अपने को जो पावर देता है वो 19 bhp की देखने को देता है। और अगर अपन टॉर्क की डायमेंशन की बात करें तो टॉर्क डायमेंशन भी करीब इसका 24 टू 28 के करीब देखने को मिलता है। एक्जैक्टली स्क्रीन में लिखा हुआ दिखा दूंगा आपको। यहाँ पे अगर आप सीट की बात करें तो सिटिंग कंफर्ट नई वाली royal enfield में काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। आप देख लीजिए कितना अच्छा सिटिंग कंफर्ट देखने को मिलेगा, तो बहुत हद तक अच्छा देखने को मिलेगा। ओल्डर जनरेशन की अगर अपन सिटिंग कंफर्ट की बात करें तो यहाँ पे आप देख लीजिए कुछ इस तरह का सिटिंग कंफर्ट अपने को देखने को मिलेगा ओल्डर जनरेशन में। तो सिटिंग कंफर्ट जो है वो दोनों का बेहद अलग देखने को मिल जाएगा। पिलन सीट्स भी आप देख लीजिए, पिलन सीट्स भी एकदम अलग देखने को मिलेगी। नई वाली royal enfield में काफ़ी हद तक कंफर्टेबल कर दी गई है, बल्कि ओल्डर royal enfield में इतनी हद तक कंफर्टेबल आपको नहीं देखने को मिलेगी। अब थोड़े बहुत अपन डायमेंशंस की बात करें तो डायमेंशन के लिए मैं एक बार चाहूँगा कि कैमरामैन पीछे जाए और फिर डायमेंशन दिखा दे दोनों गाड़ियों के। तो यहाँ पे आप देख लीजिए दोनों के दोनों गाड़ियों के डायमेंशन। तो डायमेंशन में काफ़ी हद तक आपको चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। तो डायमेंशन की अगर अपन बात करें तो royal enfield इस वाले royal enfield का डायमेंशन ज़्यादा ही है एज़ कंपेयर विद इस वाले royal enfield का डायमेंशन। बस ग्राउंड क्लियरेंस जो है इस वाले royal enfield का 35 mm तक बढ़ा दिया गया है, वो बहुत अच्छा है। लेंथ जो है इसकी वो फिफ्टीन एम एम से रिड्यूस कर दी गई है, विड्थ जो है इसकी फाइव एम एम से रिड्यूस कर दी गई है। तो डायमेंशन में काफ़ी हद तक आपको वेरिएशन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे भी अगर अपन बात करें तो फ्यूल टैंक कैपेसिटी में भी दोनों में आधा लीटर का वेरिएशन देखने को मिल जाएगा। कर्व वेट में अगर अपन बात करें तो डेढ़ किलो का वेरिएशन देखने को मिल जाएगा। तो हर जगह अपने को वेरिएशन देखने को मिल जाता है और वही बात आ जाती है royal enfield को जो अलग करते रहती है। इसके अगर अपन बात करें एग्जॉस्ट यूनिट जो है वो भी एकदम अलग देखने को मिलेगी। यहाँ पे आप देख लीजिए एग्जॉस्ट यूनिट अपने को किस तरह की देखने को मिल रही है। नई वाली royal enfield में जो है एग्जॉस्ट साउंड वो काफ़ी हद तक अच्छा कर दिया गया है as compare with the Royal Enfield जो कि बी एस फोर की अपने को देखने को मिल रही थी। तो बी एस फोर की royal enfield से नई वाली royal enfield का साउंड अच्छा होता है। किस तरह का साउंड है नई वाली royal enfield का आपको मैं दिखा देता हूँ। एक बार मैं एग्जॉस्ट नोट चालू कर देता हूँ अपनी royal enfield का। तो आपने यहाँ पे देख लिया अपने को किस तरह का एग्जॉस्ट साउंड देखने को मिलेगा नई वाली royal enfield से। अब पुरानी वाली royal enfield का साउंड सुना देता हूँ आपको, जो कि है बी एस फोर वाली royal enfield, उसका साउंड सुना देता हूँ आपको। तो royal enfield का जो साउंड है वो भी यहाँ पे आपको चेंज देखने को मिल जाएगा। तो royal enfield का जो साउंड है उसमें आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा। अपनी नई वाली royal enfield में ज़्यादा हैवी बेस देखने को मिलेगा as compare with the older Royal Enfield. और इसके जो है एग्जॉस्ट कितने तरह के royal enfield कंपनी प्रोवाइड करती है वो भी अपने को देखने को पड़ेगा, पता चलेगा। अभी तक तो कोई इसकी इंफॉर्मेशन अपने को दी नहीं है हार्ड एंड फास्ट। और अगर अपन बात करें इसका जो रियर टायर है, आप रियर टायर भी देख लीजिए। रियर टायर का डायमेंशन भी जो है दोनों की दोनों बाइक्स में वो अपने को अलग देखने को मिलेगा। टायर डायमेंशन की अगर अपन बात करें रियर प्रोफाइल में तो यहाँ पे अपने जो टायर डायमेंशन देखने को मिल रहा है वो है one hundred and ten nineteen eighteen, मतलब 18 इंच का देखने को मिलेगा रियर प्रोफाइल में स्पोक। और वहाँ पे अगर आप आओगे अपने को यहाँ पे 18 इंच का अलॉय देखने को मिलेगा, लेकिन टायर डायमेंशन एकदम डिफरेंट है, वो है 120 80 आर 18। मतलब कि यार भाई टायर सेक्शन की अगर अपन बात करें आगे और पीछे दोनों तरफ 10 10 का इंक्रीमेंट कर दिया गया है, तो वो टायर डायमेंशन बहुत अच्छा बना देता है। अगर अपन आ जाएंगे इसकी जो टेल लैंप यूनिट जो देखने को मिल रही है, तो टेल लैंप यूनिट आप यहाँ पे देख लीजिए किस तरह की टेल लैंप यूनिट देखने को मिलेगी आपको। कुछ इस तरह की टेल लैंप यूनिट देखने को मिलेगी। ये वाली जो है आफ्टर मार्केट लाइट है, अदरवाइज टेल लैंप यूनिट अपने को कुछ इस तरह की देखने को मिलेगी। ऑन the other hand अगर आप नई वाली classic 350 में आ जाओगे तो यहाँ पे आप देख लीजिए टेल लैंप यूनिट किस तरह की देखने को मिल रही है। मीटियोर जैसे अपने को टर्न इंडिकेटर्स देखने को मिलेंगे और यहाँ पे अपने को इसकी टेल लाइट दिख रही है। तो ये सारे के सारे चेंजेस को मैंने कवर आउट कर दिया है। थोड़े बहुत और चेंजेस की बात करें तो वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। इस साइड में अगर आप आओगे तो यहाँ पे ये जो सारे के सारे स्विचेज है वो अपने को रेट्रो स्टाइल स्विचेस देखने को मिलेंगे, जैसे मीटियोर में देखने को मिले थे। यहाँ पे अगर आप प्लग की बात करें तो यहाँ पे पार्किंग प्लग देखने को मिलेगा।
यहाँ पे अपने को ब्रेक देखने को मिलेगा और यहाँ पे इन हैंड फील्ड जो है इस चीज़ की वो आपको बहुत अच्छी आएगी। और इस साइड में अगर आप आओगे तो अपने को बार एंड वेट देखने को मिल जाएगा। और अगर अपन इस साइड में आएंगे तो अपने को यहाँ पे मीटर वगैरह देख लीजिए आप किस तरह का देखने को मिल रहा है। यहाँ पे सबसे अच्छी चीज़ वो है, ये है, वो अपने को फ्यूल टैंक इंडिकेशन देखने को मिल जाता है, वो बहुत अच्छी है। इको मोड वगैरह भी आपको बता देगा कितने किलोमीटर ड्रिवन है वो बता देगा आपको। यहाँ पे स्पीडोमीटर देखने को मिल जाएगा, kilometre per hour, miles per hour दोनों दिखा देगा आपको। और बैटरी इंडिकेशन वगैरह सारे अपने को इसके अंदर ही इंटीग्रेटेडली दिख जाएंगे। इस साइड में अगर आप आओगे तो यहाँ पे अपने को हेडलाइट की कंट्रोल देखने को मिलेंगे, टर्न इंडिकेटर के साइड में कंट्रोल देखने को मिलेंगे। और क्लच लिवर वगैरह की अगर अपन बात करें तो ये क्वालिटी जो है ज़्यादा प्रीमियम देखने को मिलेगी, लेकिन वो भी बात है कि प्राइस प्रीमियम भी अपने को अब ज़्यादा देखने देने को पड़ता है। अगर अपन अपने वाले royal enfield में आ जाएंगे classic 350 BS4 में, तो आप यहाँ पे देख लीजिए किस तरह का अपने को यहाँ पे देखने को मिलेगा इसका मीटर। तो मीटर जो है अपने को किलोमीटर पर आवर के अंदर स्पीड देखने को मिलेगा। यहाँ पे अपने को किलोमीटर के अंदर देखने को मिल जाएगा कितनी ट्रिप हो रही है। यहाँ पे अपन देखें तो यहाँ पे अपने को एम मीटर देखने को मिल जाता है जो कि मेरे हिसाब से किसी काम का नहीं है। और यहाँ पे अपने को इसकी की देखने को मिलेगी, की भी एकदम डिफरेंट देखने को मिलेगी। ये वाली आप की देख लीजिए royal enfield की, और आपको भी अपनी नई वाली royal enfield की की दिखा देता हूँ किस तरह की की है अपनी नई वाली royal enfield की, तो आप वो भी देख लीजिए। तो इसको मैं निकाल के दिखा देता हूँ, आप देख लीजिए इस तरह की अपने को की देखने को मिल जाएगी। तो की जो है वो भी दोनों गाड़ी में एकदम अलग देखने को मिलेगी। स्टीयरिंग लॉक करना है तो उसका तरीका भी अलग है, इसको जस्ट यहाँ पे रखिए और पुश करिए और स्टीयरिंग लॉक हो जाएगी। तो स्टीयरिंग लॉक यहाँ पे ही हो गई है। उसकी स्टीयरिंग लॉक करनी है तो उसका तरीका तो यार एकदम ही अलग है अपने एनफील्ड का, वो आपको पता ही होगा। आपको जस्ट इसको यहाँ पर रखना है, इसकी चाबी निकालनी है। चाबी निकालने के बाद आपको राइट साइड में इस तरफ डालने पड़ेगी चाबी। यहाँ पर आप चाबी डालिए, उसको लॉक करिए, फिर अपनी स्टीयरिंग लॉक होगी। तो यहाँ पे स्टीयरिंग लॉक का सिस्टम जो है वो भी एकदम डिफरेंट देखने को मिलेगा। अगर अपन बात करें पुरानी वाली royal enfield जो है अपनी पूरी की पूरी वाइब्रेशन से भरी हुई royal enfield देखने को मिलती है, इसमें कहीं भी वाइब्रेशन नहीं देखने को मिलेगी। इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी जो है वो ज़्यादा देखने को मिलती है, इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी कम देखने को मिलेगी। लेकिन ओवरऑल प्रैक्टिकलिटी की अगर अपन बात करें तो नई वाली royal enfield ज़्यादा प्रैक्टिकल हो जाती है। लेकिन अगर आप एक पुराने royal enfield के ओनर हो तो आप लोगों को पता ही होगा जितनी ज़्यादा पुरानी royal enfield होती है उतनी ज़्यादा अच्छी लगने लगती है अपन को। और मैं भी पुरानी royal enfield का ओनर हूँ और मेरे को अगर दोनों में से बोले कि मेरे को कौन सी बेटर लगी तो मेरे को पुरानी वाली royal enfield ही अच्छी लगेगी क्योंकि उसमें वाइब्रेशन वगैरह कम है। लेकिन नई वाली royal enfield जो है वो बहुत ज़्यादा बेटर ऑप्शन बन चुका है। नई वाली royal enfield में कहीं भी आपको वाइब्रेशन नहीं देखने को मिलेंगे। इसकी टॉप स्पीड जो है क्रूजिंग स्पीड वो हंड्रेड तक आपको ईजिली देखने को मिल जाएगी। पुराने वाले में एट्टी तक ही आप क्रूज़ कर पाओगे। लेकिन इन हैंड फील्ड की अगर अपन बात करें तो मेरे को मेरे पर्सनल चॉइस यही है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि आपकी क्या चॉइस हो, मेरी पर्सनल चॉइस यही है कि मेरे को पुरानी वाली Royal Enfield as compare with the new Royal Enfield अच्छी लगती है। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन दे रहा हूँ। लेकिन इन हैंड फील्ड वगैरह सब चीज़ों की अगर अपन बात करें तो नई वाली royal enfield जो है एक तरह से बेटर देखने को मिलती है। सिटिंग कंफर्ट वगैरह देख लीजिए, काफ़ी हद तक प्रैक्टिकल कर दिया है, बिल्डिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी कर दी है और सारे स्विचेस वगैरह की आप क्वालिटी देखोगे तो आपको कहीं भी नहीं लगेगा कि यार क्रॉस कटिंग करिए क्वालिटी के साथ, तो वो बहुत अच्छी चीज़ हो जाती है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से आप लोगों की वीडियो पसंद आई होगी। ये कैसा लगा आपका कंपैरिजन मेरे को प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना किस तरह का कंपैरिजन लगा। और फिर मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।